जीला भाजपा के एक बैठक धरमशाला में हुई इस बैठक ये दक्षता भाजपा के रास्टे उपदक्ष दुश्यन्त गोतम ने की इसमें उन्होंने कहा कि हमने 11 अगस तक 2 करोड 20 लाख नए सदस्य बनाने का लक्षे निर्धारिक किया था नए लोगों में भाजपा के साथ जुड़ने का करेज है इस अफसर पर उन्होंने मीडिया से मुखातिप होते हुए कहा कि हिमाचल में जैसे ही उपचनाओ की घोषना होगी पार्टी अपने परतियाशी के हातों में कमल थमा कर चहरा भी सावजनिक कर देगी गोतम ने कांगडा में संगठन और विधायकों की आपसी लड़ाय के सवाल के जवाब में कहा कि भाजपा का कुनबा बड़ा है जिसमें छोटी-छोटे घटनाओ की तरहीज नहीं दी जाती यहां सब एक जुट हैं वहीं गोतम ने कश्मीर मुद्दे पर कहा कि भारत का सिर्फ कश्मीर ही नहीं पाक उक्यूपाइड कश्मीर भी भारत का ही है जिसे कभी कोई भी उससे च्छीन नहीं सकता ना ही किसी के मधस्ता इस मामले में सविकार करने योग्य होगी गोतम ने भारत में राम मंदिर बनने की बात पर कहा कि उन्होंने अयोध्या में हर हाल में राम मंदिर बन कर ही रहेगा परियाब सक्थिसलियों उस्सा खत्म कर लेकिलिये लिए नाम मंदिर बनेगा हिंदुस्तान में बनेगा और राम के आरध्यी जितने लोग हैं उनकी आस्ता है और हमें लगता है कि सभीदान भी हमारा देशबी हमारा सभीधान के परतिवी आस्ता है और परिणाव हमारे अनुभूप आएगा धरम शाला का चुनाव हम वैसे ही जीतेंगे जैसे लोग सवागा जीते हैं इसलिए जहां तक प्रतियासी है प्रतियासी जो भी होगा कमल का चुनाव चिंद्ध में होगा और जब चुनाव हो जाए झाल झाल के तक प्रतिया सही जो हूशा कर झेल होगा जोग